Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Sahosoft Solutions पर। और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा Angular 15 का full tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने कवर किया कि प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर क्या होता है। जब हम कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं एंगुलर के अंदर तो कौन-कौन सा फाइल और फोल्डर क्रिएट होता है और कौन से फाइल और फोल्डर का क्या मतलब होता है, किसका कनेक्शन कहाँ से होता है, सब कुछ हमने डीपली कवर किया। और दो फाइल को हमने वहाँ से लीव कर दिया था, छोड़ दिया था, जो कि हम आज देखने वाले हैं, जिस फाइल का नेम है package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file. ये दोनों फाइल बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल है और इसको अच्छे से समझने की ज़रूरत है, इसलिए मैंने पिछले वीडियो में नहीं समझाया, क्योंकि वहाँ पर अगर समझाता तो वीडियो और भी बड़ा हो जाता। ठीक है, तो आज हम देखेंगे इस वीडियो Tutorial में कि package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file का क्या मतलब है, क्यों यूज करते हैं, इसके अंदर क्या-क्या है, किस तरीके से पैकेजेस के रेफरेंस को मेंटेन करके रखता है, और ये आप npm install या npm update चलाते हैं तो इसका रोल क्या है इन दोनों फाइल का। तो चलिए हम देखते हैं। ये वीडियो आपको तीन चार क्वेश्चंस का आंसर देगा, जैसे कि what is package dot JSON file, what is package lock dot JSON file, difference between package and lock dot JSON file, what is semantic versioning, what is tilde and caret in package dot JSON file. ये बहुत सारे जो क्वेश्चन जो इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, सबका आंसर अकेले ये वीडियो आपको प्रोवाइड करेगा। इसलिए इस वीडियो का आप बिना स्किप किए एक एक मिनट को देखिएगा, क्योंकि एक एक मिनट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा इस वीडियो का। कोई भी कंसेप्ट बहुत ही ज़्यादा डीपली और कॉर्पोरेट लेवल का आप पढ़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आप हमारा लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप वहां से जाकर प्लान और syllabus वगैरह देख सकते हैं। Mobile number जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस पर कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को और देखते हैं कि package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file का क्या कंसेप्ट है एंगुलर के अंदर। समझते हैं package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file के बारे में। इसके बारे में हम देखते हैं कि दोनों का क्या मतलब है। सबसे पहले हम देखेंगे package डॉट जेसन फाइल के बारे में कि package डॉट जेसन फाइल क्या है। देखिए, कोई भी प्रोजेक्ट हम क्रिएट करते हैं तो npm क्या करता है कि आपके प्रोजेक्ट के अंदर एक नोड मॉड्यूल का फोल्डर क्रिएट करता है, जिसके अंदर आपके प्रोजेक्ट के अंदर जितने भी पैकेजेस इंस्टॉल होते हैं उन सारे पैकेजेस का फोल्डर रख देता है उसके अंदर। और दो फाइल और क्रिएट करता है npm, जिसका नेम होता है package डॉट जेसन फाइल और एक अगला होता है package lock dot JSON file. ठीक है, इन दोनों के अंदर पैकेजेस के रेफरेंस होते हैं। तो कौन से फाइल के अंदर कौन किसका रेफरेंस होता है और कौन से फाइल के अंदर किसका रेफरेंस होता है, इसको समझने के लिए मैं आपको लिए चलता हूँ प्रोजेक्ट के अंदर, जहाँ पर हम इसको डीपली अंडरस्टैंड करेंगे, एक एक लाइन का मतलब हम समझेंगे दोनों के बारे में। तो चलिए चलते हैं वी एस कोड पर और वहाँ पर package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file को ओपन करेंगे और उसको समझेंगे।
तो ये है हमारा तो ये हमारा प्रोजेक्ट जहाँ पर पिछले वीडियो में हम लोग फोल्डर स्ट्रक्चर के बारे में देख रहे थे और मैंने आप लोग को बोला था कि मैं आप लोग को एक सेपरेट वीडियो दूंगा जहाँ पर package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file के बारे में समझाऊंगा। ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं डीपली कि इसका मतलब, इसका रोल क्या है, इसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन है। ठीक है, तो यहाँ पर समझ लीजिए कि ये दोनों फाइल एनपीएम क्रिएट करता है। एनपीएम मतलब नोड package मैनेजर, आप ये दोनों फाइल क्रिएट करता है और ये नोड मॉड्यूल का फोल्डर भी क्रिएट करता है। जब आप कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो एनपीएम क्या करता है कि बहुत सारे पैकेजेज और डिपेंडेंसीज आपके प्रोजेक्ट में इंस्टॉल कर देता है, जिसका फोल्डर नोड मॉड्यूल के अंदर रख देता है। ठीक है, और उसका रेफरेंस package डॉट जेसन फाइल और package lock dot JSON file के अंदर रखता है। तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि यहाँ पर तो बहुत सारे फोल्डर हैं। ठीक है, फोल्डर के अंदर फोल्डर है, उसके अंदर एक फोल्डर है, जैसे आप देख सकते हैं उसके अंदर एक फोल्डर है, इस तरीके से बहुत सारे फोल्डर बने हुए हैं और package डॉट जेसन फाइल के अंदर तो इतना ही इंफॉर्मेशन है, तो बाकी सारे फोल्डर के रेफरेंस कहाँ गए? तो देखिए package डॉट जेसन जो फाइल है ये मेन मेन पैकेजेज का रेफरेंस रख रहा है यहाँ पर। ठीक है, देखिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये package डॉट जेसन फाइल के अंदर सबसे टॉप पर कुछ स्क्रिप्ट दिए हुए हैं कि एनजी मतलब एंगुलर स्टार्ट करने के लिए एनजी सर्व, बिल्ड करने के लिए एनजी बिल्ड, टेस्ट करने के लिए एनजी बिल्ड, ये एनजी टेस्ट, ये सब लिखा हुआ है। उसके नीचे दो सेक्शन बने हुए हैं, डिपेंडेंसीज और एक डेव डिपेंडेंसीज। डिपेंडेंसीज में कुछ पैकेजेज और उसके रेफरेंस के नेम दिए हुए हैं, उसके नीचे एक डेव डिपेंडेंसीज है, उसमें भी कुछ पैकेज और उसका रेफरेंस दिया हुआ है। डिपेंडेंसी जो सेक्शन है इसके अंदर जिन पैकेजेज का नेम दिया है इनकी जरूरत है प्रोडक्शन पर, मतलब कि लाइव सर्वर पर इन सारे पैकेजेज की जरूरत होगी आपके प्रोजेक्ट को रन करने के लिए, वहां पर प्रोजेक्ट को दिखाने के लिए। और डेव डिपेंडेंसी में जितने पैकेजेज की रेफरेंस है ये उन वो पैकेज हैं जो आपके डेवलपमेंट टाइप टाइम में आपके हेल्प करेंगे, आपके डेवलपमेंट टाइम में आपके लैपटॉप में ये पैकेज आपके प्रोजेक्ट में होने चाहिए। ठीक है, तो हर पैकेज के बगल में उसका वर्जन लिखा हुआ है, जैसे जो प्रोजेक्ट है Angular 15 में क्रिएट किया हुआ है तो यहाँ पर 15.0.0 लिखा हुआ है। अगर आपको इससे कोई पूछता है कि कोई प्रोजेक्ट दिखाकर ये प्रोजेक्ट देखो और बताओ कि ये प्रोजेक्ट किस वर्जन में बना हुआ है, तो आप पैकेज डॉट जेसन फाइल में जाकर देखकर यहाँ से बता सकते हैं कि प्रोजेक्ट किस वर्जन में बना हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट का एंगुलर का कॉमन लाइब्रेरी किस वर्जन में है, ठीक है, कोर लाइब्रेरी किस वर्जन में है, तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट किस वर्जन में बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पर Angular 15 में प्रोजेक्ट क्रिएटेड है। ठीक है, तो अब आपको ये आइडिया लग गया कि यहाँ पर जितने मेन पैकेजेज हैं उनका रेफरेंस यहाँ पर दिया हुआ है, और अब देखिए कि बाकी सारे जो नोड मॉड्यूल के अंदर फोल्डर बना है उसका रेफरेंस कहाँ है, तो वो सारे reference package lock dot JSON file के अंदर। इसको देखिए, इसको स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे रेफरेंस हैं। तो ये कैसे मेंटेन करता है देखिए, अब जैसे मान लीजिए कोई package यहाँ से इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कॉमन हो गया, कोर हो गया, आ, या फिर आप यहाँ पर सी एल आई हो गया। तो जब ये मेन package इंस्टॉल हो रहा होगा तो ये मेन package इंस्टॉल होगा, तो अगर इस मेन package को वर्क करने के लिए कुछ और डिपेंडेंसीज की जरूरत होगी तो वो भी package इंस्टॉल होंगे। अगर उन डिपेंडेंसीज को और किसी दूसरे डिपेंडेंसीज की जरूरत हो तो वो भी डिपेंडेंसीज इंस्टॉल होंगे। तो उतने सारे फोल्डर बन जाएंगे आपके नोड मॉड्यूल के अंदर, उन सबका रेफरेंस आपके package-lock के अंदर बन जाएगा। जैसे मान लीजिए कि मैं सी एल आई को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर आकर सर्च करिए सी एल आई को, देखिए कितने जगह सी एल आई मिलेगा आपको। यहाँ पर देखिए, देखिए 132, मतलब इतने सारे जगह सी एल आई मिलेगा। देखिए सी एल आई, ठीक है, यहाँ पर चलते हैं सी एल आई, देखिए सी एल आई, देखिए कितनी जगह सी एल आई यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। इसके डिपेंडेंसीज है ये सारे, ये सारे भी डिपेंडेंसीज इंस्टॉल हुए, ठीक है, उनका भी कोई डिपेंडेंसी होगा तो नीचे इंस्टॉल होगा। इस तरीके से इंस्टॉल होते चले जाएंगे और सबका फोल्डर बन जाएगा। तो मतलब कि package और डॉट जेसन फाइल के अंदर आपके पैकेजेज के रेफरेंस हैं और package lock dot JSON file के अंदर पैकेजेज और उनके डिपेंडेंसीज के सारे रेफरेंस है जो आपके इस प्रोजेक्ट में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हो चुके हैं, ठीक है। यही नहीं, अगर आप अलग से भी आ, कोई थर्ड पार्टी भी package इंस्टॉल करते हैं तो उनका भी reference package dot JSON file के अंदर बन जाएगा और उसका फोल्डर इस नोड मॉड्यूल के अंदर बन जाएगा। देखिए जैसे मान लीजिए कि मैं एक package इंस्टॉल करता हूँ, लिखता हूँ एन पी एम इंस्टॉल और बूटस्ट्रैप, ठीक है। तो जैसे ही बूटस्ट्रैप इंस्टॉल करूंगा तो देखिए यहाँ पर बूटस्ट्रैप का कोई भी package नहीं है। जैसे इंटर हिट करूंगा देखिएगा ये इंस्टॉल होगा और उसका नेम यहाँ पर अपने आप ऐड हो जाएगा, ठीक है, और उसका फोल्डर इसमें बन जाएगा। अभी दिखाता हूं मैं आप लोग को। देखिए बूटस्ट्रैप का नेम अपने आप आ गया यहाँ पर, ठीक है, और इसका नेम इसमें अगर आप इसको रिफ्रेश करेंगे, ठीक है, तो इसमें नेम बूटस्ट्रैप का फोल्डर का नेम आपको दिख जाएगा। ये बी में आइए, बी में देखिए बूटस्ट्रैप आ गया, इसके अंदर डिस्ट जेस सी एस एस सब कुछ आ चुका है, ठीक है। अगर इसको आप हटाएंगे तो फोल्डर हट जाएगा और यहाँ से नेम हट जाएगा। जैसे मान लीजिए अनइंस्टॉल करता हूँ npm, देखिए सब कुछ npm ही कर रहा है, ठीक है। तो npm uninstall, ठीक है, और बूटस्ट्रैप करिएगा और इंटर हिट करिएगा, देखिएगा कि बूटस्ट्रैप का जो नेम है हट जाएगा और यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो फोल्डर भी हट जाएगा। देखिए बूटस्ट्रैप हट गया और इसको आप रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से बूटस्ट्रैप का नेम भी हट जाएगा। देखिए बूटस्ट्रैप चला गया, ठीक है। तो ये होता है package डॉट जेसन फाइल और package लॉक डॉट जेसन फाइल का रोल। अब इसमें समझिए हर package का जो नेम वर्जन है 3 डिजिट में है, ठीक है।
थ्री पार्ट में ये वर्जन होते हैं, कोई भी package का वर्जन होता है तो पहले वाले पार्ट को बोलते हैं हम मेजर पार्ट, दूसरे वाले को बोलते हैं माइनर और तीसरे वाले को बोलते हैं पैच। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। इसको बोलते हैं मेजर पहले वाले पार्ट को, दूसरे वाले पार्ट को माइनर और तीसरे वाले पार्ट को बोलते हैं पैच। जब पूरा का पूरा वर्जन चेंज हो जाता है तो पहला वाला डिजिट चेंज होता है। जैसे मान लीजिए 15 है, ठीक है, अगर यहाँ पर 16 आ गया तो समझिए कि बिल्कुल ही नया वर्जन आ गया है। ठीक है, अगर बीच वाले डिजिट में चेंज हुआ है तो मतलब इसी वर्जन के अंदर कोई नया फीचर आया हुआ है। ठीक है, अगर लास्ट वाले डिजिट में चेंज हुआ है तो इसी वर्जन में कोई बग था उसको फिक्स करके इस डिजिट को बढ़ा दिया गया है। ठीक है, ये इसका मतलब होता है। अभी मान लीजिए कि हमने प्रोजेक्ट क्रिएट किया है, Angular 15 आया हुआ है तो Angular 15.0.0 है। अगर आप आ, हो सकता है कि एक महीना बाद या दो महीने बाद एंगुलर इंस्टॉल करेंगे, प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर लिखा हुआ जाएगा Angular 15.1.0 या 15.2.3, इस तरीके से आएगा, आ जाएगा। अगर सेम वर्जन में रहेंगे, जब तक Angular 16 नहीं आ जाता है तब तक यही दोनों वर्जन, दोनों पार्ट चेंज होते रहेंगे। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद अगला चीज जो है, देखिए यहाँ पर कैरेट लगा हुआ है और यहाँ पर कहीं देखिएगा टिल लगा हुआ है। तो इसका मतलब ये होता है कि जब आप अपने इस प्रोजेक्ट के अंदर npm इंस्टॉल चलाते हैं या npm update चलाते हैं, ध्यान रखिएगा npm install, npm update या npm कुछ भी चलाते हैं तो आपके पूरे लैपटॉप में इंटरनेट इनेबल होना चाहिए, तभी वो सब काम करेगा, नहीं तो फिर नहीं काम करेगा, इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो सपोज करिए कि मान लीजिए आपने folder node module node module का फोल्डर डिलीट कर दिया आपने और npm इंस्टॉल चला रहे हैं, तो उसका रेफरेंस कहाँ से उठाएगा? यहीं से रेफरेंस उठाएगा, जो जो package है उसी को इंस्टॉल करेगा, उसके डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल करेगा और नोड मॉड्यूल का फोल्डर बनाएगा, उसके अंदर सारे फोल्डर बना देगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिएगा, जैसे मान लीजिए कम कॉमन लाइब्रेरी इंस्टॉल करने आ रहा है तो देखिएगा कि कैरेट लगा हुआ है। तो कैरेट का मतलब होता है कि इसके दो डिजिट में, लास्ट के दो डिजिट में कोई चेंज अगर है इंटरनेट पर, मतलब 15.1.0, 15.2.0 ऐसा कुछ है, मतलब इन दोनों में कोई हायर वर्जन का लाइब्रेरी अवेलेबल है, package अवेलेबल है, तो उसको इंस्टॉल कर देगा। अगर टिल लगा हुआ है तो लास्ट वाले डिजिट को चेक चेक करेगा कि लास्ट वाले डिजिट में कोई package अवेलेबल है क्या हायर वर्जन का, तो उसको इंस्टॉल करेगा। अगर आप इसको बिल्कुल हटा देते हैं तो बिल्कुल एग्जैक्ट यही होना चाहिए, तभी उसको इंस्टॉल करेगा। ठीक है, तो इसका मतलब होता है अगर कैरेट लगा है तो लास्ट के दो डिजिट में कोई हायर वर्जन है तो उसको इंस्टॉल करेगा, टिल होगा तो लास्ट के डिजिट में कोई हायर वर्जन होगा तो उसको इंस्टॉल करेगा। ये इसका मतलब होता है। तो आई होप कि आप लोग को समझ में आ गया होगा कि package dot JSON file, package lock dot JSON file, module का क्या रोल है। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों में शेयर करिए ताकि सबको देखने को मिले, जिससे कि हमारा मनोबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।